हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डोप टेस्ट के बारे में। शायद आप में से कई लोगों ने सुना भी हो, डोपिंग का इसका टेस्ट होना चाहिए, या इस प्लेयर का डोपिंग का टेस्ट हुआ है, या डोप टेस्ट हुआ है, या ये इस चीज़ में डोपिंग का टेस्ट करते हुए पकड़ा गया है। तो काफ़ी सारी ऐसी फील्ड हैं, जैसे कि कोई भी जो फिज़िकल फील्ड है, फुटबॉल होगी आपकी, वॉलीबॉल होगी, जो भी फिज़िकल फील्ड है, गेम्स हैं, उनमें जो प्लेयर्स हैं वो कभी कभार क्या है कि डोपिंग करते हैं। वो डोपिंग कैसे करते हैं और उसको डोपिंग को कैसे पकड़ते हैं और कैसे उसका टेस्ट होके पता लगेगा कि ये डोपिंग कर रहा है। तो आज इस वीडियो में ये सब जानेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो डोपिंग के बारे में जानते हैं कि डोपिंग क्या है। डोपिंग को हम तीन से चार तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला जो डोपिंग का तरीका है वो है स्टीरॉयड। प्लेयर्स क्या है कि स्टीरॉयड लेते हैं, स्टीरॉयड लेने के बाद काफ़ी अच्छा गेम प्ले करते हैं और कभी कभार उन पर शक भी जाता है कि इसने डोपिंग की है, कि और मुकाबलों और जो लोग हैं उनके मुकाबले ज़्यादा इसमें फुर्ती है, एनर्जी है, ज़्यादा ये गेम प्ले अच्छे से कर रहा है, तो कभी कभार ऐसा शक होता है, तो उसका डोपिंग का टेस्ट करते हैं। सेकंड क्या है? सेकंड हमारा है नारकोटिक ड्रग्स। नारकोटिक ड्रग्स में क्या आएगा, जैसे कि हीरोइन वगैरह, कोडिंग या और ऐसी कोई नारकोटिक ड्रग्स जिसको लेने के बाद, इंजेक्ट करने के बाद शरीर में और प्लेयर्स के मुकाबले इसकी ज़्यादा स्ट्रेंथ हो जाती है, जिसकी वजह से गेम प्ले जीत जाता है या व्हाटएवर कुछ भी हो जाता है। उसके बाद थर्ड क्या है? थर्ड है एनाल्जेसिक, जो मेडिसिन्स आती हैं, जो कि दर्द निवारक मेडिसिन्स होती हैं। उससे क्या होता है कि कोई रनिंग वगैरह कर रहा है तो उसको ज़्यादा दर्द नहीं होगा, दर्द फील नहीं होगा उसको, जिसकी वजह से और लोगों से जल्दी वो जीत सकता है, उसके शरीर में दर्द नहीं रहेगा। तो ये भी एक तरीके की डोपिंग है जो लोग करते हैं। उसके बाद सबसे मेन पॉइंट क्या है, ब्लड इन्फ्यूज़न। इसमें क्या होता है, इसमें अपने से कम उम्र के जो बंदे हैं, जो लड़के हैं, उनका ब्लड अपनी बॉडी में ट्रांसपोर्टिंग करवाते हैं। क्यों करवाते हैं? क्योंकि जो उनका हीमोग्लोबिन है उसमें ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है। ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से उनको ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलती है। इस वजह से जो ये हमारा ब्लड इन्फ्यूज़न है ये भी करवाते हैं जो प्लेयर्स हैं। तो ये हैं कुछ डोपिंग के अलग अलग तरीके जो कि प्लेयर्स वगैरह कराते हैं। अब बात करते हैं कि इसको पकड़ा कैसे जाता है कि भाई इसने डोपिंग की है। उनका यूरिन टेस्ट होता है, पेशाब का टेस्ट करते हैं। सिर्फ आ, दो हैं जो यूरिन का टेस्ट करते हैं, एक होती है नाडा, एक होती है वाडा। नाडा और वाडा आपको याद रहेगी, N A D A NADA और W A D A वाडा। तो ये कौन कौन सी है? नाडा मतलब कि जो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी, ये होगी नाडा, जो कि दिल्ली में भी है। उसके बाद होती है वाडा। वाडा कौन होगी? वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जो कि आपको हर जगह देखने को मिल जाएगी।
तो ये कुछ जानकारी थी डोपिंग के बारे में कि डोपिंग होती कैसे है, उसको पकड़ा कैसे जाता है और उसको टेस्ट कैसे किया जाता है, कहाँ पे टेस्ट किया जाता है। वैसे डोपिंग करने के बाद जो भी प्लेयर उसको पकड़ा जाता है उसको एक तो भारी जुर्माना लगाते हैं और ऊपर से उसको उस फील्ड के लिए जिस फील्ड में उसने डोपिंग की है उस पर बैन लगा दिया जाता है। तो आशा है आपको डोपिंग के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और बेल आइकन को दबाओ। धन्यवाद।